अमस्वार इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको बता देते हैं कॉंग्रिस अद्श खर्गे के बयान पर अमिश्या ने बड़ा पलडवार किया है अमिश्या ने कहा है कि खर्गे ने मोधी को विशेला शाप कहा था तो साप बताने वाले को जिताएंगे क्या और प्यांका ने मोधी को नीची जाथी का बताया था तो अमिश्या ने रैली के दोरान उठाया ये बड़ा जब मलिकार जुन खर्गे ने प्रधान मंतरी मोधी को विशेला साप करार दिया था जिसका जिक्र करते हुए अमिश्या ने कहा है कि जो प्रधान मंतरी को साप कहते हैं क्या आप उनको जिताएंगे विशेला था एक कॉंग्रेस पार्टी के पास मुद्दे समाप्त हो गए विगत नौ साल से इस देश के प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी जी देश का सन्मान दुनिया में बढ़ाया है भारत को समरूद करने का काम किया है भारत के इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत बनाया है भारत की सिमाओं को सुरक्सित किया है और मोधी जी दुनिया में जहां जहां जाते है दुनिया भर की जंता मोदी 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 के नारे लगाकर मोदी जी का स्वाहगत करती है पूरी दुनिया जीस प्रदान मंत्री का स्वागत करती है हमारे नेता मोदी जी का स्वागत करती है सनमान करती है एक कॉंग्रेस के अध्यक्स खरगे खरगे जी उनको कहते हैं कि विसेला साप जैसे है माताओ भाईयो बेनों मैं आपको पूछने आया हूँ मोदी जी की तुलना साप से करने वाली कॉंग्रेस पार्टी को चुनाओं में जिता सकते हैं क्या बताईये जिता सकते है कभी एक कॉंग्रेस पार्टी नारे लगाती है कॉंग्रेस तेरी कबर खुदेगी सोनिया गांधी जी कहती है मौत का सौधागर प्रियंका गांधी कहती है नीची जाती के लोग और यह कहते हैं विसेला साब अरे कॉंग्रेस वालो आपकी मती मारी गई है मती मारी गई है मोदी जी को जितना भी गाली बोलोगे कमल इतना ही अच्छे से खील कर बहार आने वाला है अब कॉंग्रेस के अर्दक्ष मलिक अरजुन खरगे के जिस बयान को लेकर सियासी बवाल मचा हुआ एक बार आपको सुनाते हैं आखिरकार क्यूं इस बयान को लेकर इतनी गर्मा गर्मी हो रही है மोधी अन्द Lustre इदी विश्द हामित्தेंगे नियव değer इदी विश्यादाई उडला नोडüh नोड़ाचा's". Other comment he references to that. मोधी अंदर ये विश्यद हामित तंगे निवन्दर ये इदु विश्यादा इल्ला नोड़ाना सौल्प नेक्क नोड़ानां नेक्का कोगिर। नेक्कुरु सत्ता मोधी अंदरे विश्यद हामित तेंगे निवांदरे ए इदु विश्यादा इल्ला नोड़ाना स्वाप नेक्क नोड़ाना नेक्का कोगिर। नेक्कुरू सत्ता